नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT education में Topic Wise Current Affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करेंगे index और RANKING की, suchkank और RANKING बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन तो बनते ही हैं। आज की क्लास में हम लोग 2023 से लेकर 2023 के खास करके जुलाई महीने से लेकर के अभी तक के जितने भी 2024 तक अभी तक मार्च महीने तक जो भी आए हुए हैं index और RANKING, उनको कवर करेंगे बहुत ही कम समय में। और आपको मैं ना पहले टेबल में दिखाऊंगा, उसके बाद उसका क्वेश्चन आंसर रहेगा, तो आपको बहुत ही बेहतरीन अनुभव मिलेगा और वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो आप लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Topic वाइज सीरीज जो चल रही है इसकी मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में भी है, ऊपर ये कार्ड पर बनकर आ रहा है, इस पर भी क्लिक करके आप जाकर के बाकी की क्लासेस देख सकते हो। इससे पहले की क्लासेस में अगर बात करें तो महोत्सव मेले हो चुका है, फिल्म पुरस्कार हो चुके हैं। अब आगे की सीरीज में उसी प्लेलिस्ट में आगे की जो भी चीजें बनेंगी, योजनाएं हुआ और भी बहुत सारी जो आप लोग सजेस्ट करते रहते हो, सारी क्लासेस उसी में आएंगी और इन सब की पीडीएफ और क्विज भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। वो चीजें आपको मिलेंगी MJT ऐप पर। MJT app Google Play Store से इंस्टॉल कीजिए, बहुत ही फ्री में बहुत ही यूजफुल कंटेंट आपको यहाँ पर मिलने वाला है। ठीक है जी, पहला क्वेश्चंस देखते हैं, पहले हम लोग टेबल में देखेंगे फिर क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी से। एक और रिक्वेस्ट, आप अपना स्कोर काउंट करते रहना, जैसे कि मैं आपको हर सीरीज में बोलता हूं, स्कोर काउंट करते रहना और एंड में कमेंट करके ईमानदारी से बताना है कितना क्वेश्चन आपका सही हुआ है। ठीक है ना। चलिए पहला देखिए, वैश्विक बौद्धिक संपदा suchkank, इंग्लिश में भी बता दे रहा हूं, वैश्विक बौद्धिक संपदा suchkank, ठीक है, ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी index जो लेटेस्ट आया है, लेटेस्ट से लेकर के ओल्ड की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। अभी ये रिसेंट जारी हुआ है और इसमें जो है अमेरिका ये टॉप पर रहा है। अमेरिका इसमें हमेशा टॉप पर रहता है, तो अमेरिका इसमें फर्स्ट रैंक पर है, यहाँ फर्स्ट रैंक है, यहाँ इंडिया की रैंक है, ये suchkank का नाम है। तो वैश्विक बौद्धिक संपदा suchkank जो है इसमें भारत का स्थान बयालीसवां है, भारत का स्थान ही इसमें पूछा जाएगा और अमेरिका इसमें टॉप पर रहता ही है। अमेरिका टॉप पर रहेगा, सेकंड पर यूके रहेगा हमेशा, तीसरे पर इसमें फ्रांस है। हेनले पासपोर्ट index अभी रिसेंट जारी हुई है, फरवरी में भी जारी हुई थी, देखो दो बार ये जारी किए, अभी जनवरी में जारी किए फिर फरवरी में जारी किए। जनवरी में जब जारी किए तब उसमें भारत अस्सीवें पर था और फरवरी में फिर जब ये अपडेट किए तो उसमें भारत पचासीवें पर पहुंच गया। इसमें फर्स्ट रैंकिंग पर फ्रांस और पांच और देश हैं, इसलिए सभी पांच देशों का नाम है, छह देशों, छह देश टॉप पर हैं तो छह टॉप पर पूछा नहीं जाएगा। वैसे तो इससे पहले जापान और सिंगापुर ही रहा करता था टॉप पर, लेकिन इस बार छह देश टॉप पर हैं। पचासवें पर भारत है, इसमें भारत की ही रैंक पूछी जाएगी आपसे। ठीक है जी, हेनले के द्वारा पासपोर्ट index जारी कर, किया जाता है और वीजा फ्री एक्सेस के आधार पर जारी किया जाता है। भारत में अगर बात करें तो भारत, भारत जो है ये बासठ देशों, देशों का, देशों का देशों का वीजा फ्री एक्सेस इसके पास है, ठीक है ना, याद रखना। Global fire power military strength ranking में अमेरिका टॉप पर है, इसमें मिलिट्री की स्ट्रेंथ देखी जाती है। इस मामले में अमेरिका टॉप पर हमेशा रह, रह रहा है कई सालों से, और भारत का स्थान चौथे स्थान पर है। साइबर क्राइम रिपोर्ट में इसमें अस्सीवें स्थान पर भारत बताया गया है, इसमें टॉप रैंकिंग नहीं शो हुई है, अस्सीवें पर भारत है, ये बात ध्यान रखना। किसमें? साइबर क्राइम रिपोर्ट में। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन suchkank में इसमें एक से तीन रैंक पर कोई नहीं है, ध्यान रखना। इसमें फर्स्ट पर, सेकंड पर और थर्ड पर इसमें कोई भी नहीं है। ये क्वेश्चन बन सकता है आपसे। चौथे नंबर से रैंकिंग शुरू होती है और डेनमार्क चौथे पर है। भारत का स्थान सातवें पर है, पिछली बार आठवें पर था, इस बार सातवें पर है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट index यही है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन suchkank, ठीक है ना, क्लाइमेट चेंज, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज index में ये है, और फर्स्ट थ्री पर कोई नहीं है, ये बात ध्यान रखना, ये पूछा जाएगा आपसे। आगे बढ़ते हैं, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस index, इस मामले में सिंगापुर है टॉप पर, ये 2023 का रैंक है, और अड़तीसवें नंबर पर भारत है, ठीक है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस index में अड़तीसवें पर भारत है। भ्रष्टाचार धारणा suchkank यानी कि corruption perception index, corruption perception index, इसमें डेनमार्क टॉप पर है और भारत का स्थान तिरानवे पर है, ये इंपॉर्टेंट रैंकिंग है, करप्शन परसेप्शन index. वैश्विक पेंशन suchkank यानी ग्लोबल पेंशन index, इसमें नीदरलैंड टॉप पर है और भारत पैंतालीसवें पर है। ये ध्यान रखते जाइए, अभी मैं क्वेश्चन आंसर बताऊंगा तो उसमें आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, ठीक है ना। चलिए, स्टार्टअप फंडिंग RANKING में भारत चौथे स्थान पर है और अमेरिका जो है ये पहले स्थान पर है स्टार्टअप फंडिंग के मामले में। वैश्विक यूनिकॉर्न यानी यूनिकॉर्न के मामले में, यूनिकॉर्न आप जानते हो जब भी किसी स्टार्टअप की वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर के ऊपर हो जाती है तब वो स्टार्टअप यूनिकॉर्न स्टार्टअप कहलाता है। तो ऐसे यूनिकॉर्न्स की संख्या के मामले में कौन सा टॉप पर है, तो अमेरिका टॉप पर है, थर्ड पर अपना प्यारा भारत है, सेकंड पर चाइना है, ठीक है। तो ये हुआ दस index. अब दस का हम लोग प्रैक्टिस सॉल्व करेंगे, फिर दस और देखेंगे, फिर प्रैक्टिस उसका सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो, पहला क्वेश्चन, फरवरी 2024 में जारी हेनले पासपोर्ट index में भारत का पासपोर्ट किस स्थान पर है? बहुत ही आसान है, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, आप सब लोग इसका सही आंसर करोगे। पचासीवें स्थान पर आ गया है भारत, ठीक है। अगला, हाल ही में जारी भ्रष्टाचार धारणा suchkank यानी करप्शन परसेप्शन index में भारत किस स्थान पर है, बताइएगा। करप्शन परसेप्शन index, थोड़ा सा आपको मौका दे रहा हूं, आप बताइए कमेंट करके भारत किस स्थान पर है। करप्शन परसेप्शन index में भारत किस स्थान पर है, तो आप बताओगे भारत है तिरानवेवें स्थान पर। किस स्थान पर? तिरानवेवें स्थान पर। अगला, अगला है, हाल ही में जारी ब्रांड गार्जियनशिप index में निम्न में से कौन शीर्ष पर है? तो ब्रांड गार्जियनशिप index आई, इसमें टॉप पर है मुकेश अंबानी। ध्यान रहे ये मुकेश अंबानी जो है ना, ये भारत में टॉप पर है, ये भारत में शीर्ष पर है। अब ये भी index और RANKING से ही रिलेटेड क्वेश्चन था तो इसलिए ले लिया गया है। जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो भी इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। तो भारत में ये टॉप पर है और विश्व में दूसरे स्थान पर है, विश्व में सेकंड पर है, ठीक है ना। चाइना का कोई है हुत्सुंग मा करके, वो पहले पर है। अगला, हाल ही में जारी विश्व बैंक की एलपीआई रिपोर्ट में, एलपीआई देखो logistic performance index, logistic performance index, ठीक है, अभी मैंने बताया था लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस index, और ये जारी कौन करा है? वर्ल्ड बैंक जारी किया हुआ है। तो वर्ल्ड बैंक की एलपीआई रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर है? भारत किस स्थान पर है लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस index में? भारत है दोस्तों अड़तीसवें स्थान पर। किस स्थान पर? अड़तीसवें स्थान पर। अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी global fire power military strength ranking में भारत किस स्थान पर है? तो मैंने बताया इसमें, इसमें टॉप पर अमेरिका रहता है, टॉप पर अमेरिका रहता है हमेशा। देखो टॉप RANKING पूछी जाएगी और उसके बाद या तो भारत की RANKING पूछी जाएगी। तो भारत इसमें किस स्थान पर है? चौथे स्थान पर है, ठीक है ना। भारत की मिलिट्री जो है चौथे स्थान पर है, बीच में चाइना रसिया है, ठीक है। आगे अब कुछ और index देखते हैं, फिर इसका भी प्रैक्टिस सॉल्व करेंगे, इसमें से कुछ क्वेश्चन लेंगे। विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता RANKING, डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता RANKING है ये, डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस index है, world digital competitiveness index ranking. तो इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका टॉप पर है और भारत उनचासवें स्थान पर है, ठीक है, उनचासवें पर भारत की बात ध्यान रखना। मैकिन्से हेल्थ इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट में तुर्की टॉप पर और इंडिया दूसरे पर था। एफआईएच की विश्व RANKING आई, इसमें नीदरलैंड टॉप पर था और छठे पर भारत था। ये हॉकी की थी, ये चेंज होती रहती है, इसको आपको नहीं याद रखना है। ग्लोबल रिमोट वर्क index में डेनमार्क पहले पर और चौथे पर, सॉरी चौसठवें पर भारत है। रिमोट वर्क index मतलब जो लोग दूर से बैठ करके काम करते हैं, जैसे आप कह सकते हो वर्क फ्रॉम होम टाइप का। तो ग्लोबल रिमोट वर्क index में डेनमार्क पहले पर है और चौसठवें स्थान पर भारत है। वैश्विक पेंशन suchkank देखिए, इसमें नीदरलैंड टॉप पर है और पैंतालीसवें पर भारत है। ये मैं आपको अभी इसके पहले वाले भी लिस्ट में बता चुका हूँ, शायद ये रिपीट हुआ है। यहाँ पर पेंशन suchkank देखो नीदरलैंड टॉप पर और भारत पैंतालीसवें पर, ठीक है ना। तो ये रिपीट हुआ है, तो इसलिए आपको देखो दो तो ऐसे ही कैंसिल हो गए, ये रिपीटेड है, तो आपको ज्यादा नहीं याद रखना है, बहुत ज्यादा लोड मत लेना, आराम से तैयार हो जाएगा सब। इसके बाद वैश्विक भुखमरी suchkank हंगर index, ये पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हंगर index में बेलारूस टॉप पर है और 111वें स्थान पर भारत है, 111वें स्थान पर भारत है ग्लोबल हंगर index में, पहले इससे एक सौ सातवें पर था। ग्लोबल मोबाइल स्पीड RANKING में संयुक्त अरब अमीरात टॉप पर है, सैंतालीसवें पर भारत है। हालांकि इंटरनेट स्पीड में चाइना टॉप पर है, ये देखिए ये कनेक्टिविटी है। इंटरनेट स्पीड में अभी चाइना टॉप पर आया था, सबसे तेज इंटरनेट स्पीड के मामले में। ग्लोबल मोबाइल स्पीड RANKING ये हो गया। ग्लोबल इनोवेशन index में ये भी पूछा जाता है, नवाचार suchkank जिसे कहते हैं, नवाचार suchkank, वैश्विक नवाचार suchkank है ना, हिंदी भी लिख दो, हिंदी इसका बहुत पॉपुलर है, पूछा जाता है। तो नवाचार suchkank में क्या होता है, इसमें टॉप पर कौन है? इसमें स्विट्जरलैंड जो है ये टॉप पर है इनोवेशन में और चालीसवें पर भारत है। ये भी important index है, पूछा जाएगा। बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में भूटान टॉप पर, इंडिया छठे पर। ग्लोबल फायर पावर में यूएसए टॉप पर, भारत चौथे पर, यह भी रिपीट हो गया है। अब आते हैं क्वेश्चन पर। हाल ही में आईएमडी के द्वारा जारी 2023 की विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग में टॉप पर मैंने आपको बताया यूएसए है, टॉप पर बताया मैंने यूएसए है। आंसर करो, भारत किस स्थान पर है? भारत है उनचासवें पोजीशन पर, ठीक है ना, उनचासवें पोजीशन पर। अगला, हाल ही में जारी ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में अगर बात आती है तो हम लोग सैंतालीसवें स्थान पर है। फर्स्ट पर कौन है? इसमें फर्स्ट पर यूनाइटेड अरब अमीरात है, यूएई है, ठीक है ना, संयुक्त अरब अमीरात। ग्लोबल इनोवेशन index यानी वैश्विक नवाचार suchkank, इसमें भारत किस स्थान पर है? नवाचार के मामले में हम लोग चालीसवें पर हैं और फर्स्ट पर कौन है? स्विट्जरलैंड। बहुत आसानी से याद हो जा रहा है कम समय में, ठीक है ना, बहुत ही कम समय में आपको बहुत ही आसान तरीके से सब याद हो जा रहा है। चलिए अगला, नवंबर 2023 में जारी एफआईएच रैंकिंग में भारतीय महिला हॉकी टीम किस स्थान पर रही? तो ये भारतीय महिला हॉकी टीम की रैंकिंग पूछी गई है। इसमें मैंने आपको अभी बताया छठे पर है, हालांकि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, खेल से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये रैंकिंग में देख दिया गया है, वो बात अलग है। फर्स्ट पर नीदरलैंड है। अभी 2023 में ही विश्व कप हुआ था हॉकी का, भारत में ही हुआ था उड़ीसा में, उसको जर्मनी जीत कर ले गया, ये बात ध्यान रखना। मैकिन्से हेल्थ इंस्टीट्यूट द्वारा जारी सर्वेक्षण के अनुसार कर्मचारियों की वेल बीइंग में, भलाई में ग्लोबल रेटिंग में भारत किस स्थान पर है? कर्मचारियों की वेल बीइंग के मामले में टॉप पर कौन है? तो टॉप पर चाइना है और सेकंड पर भारत है, ठीक है ना, सेकंड पर भारत है, टॉप पर चीन है। यहाँ भारत के बारे में पूछा गया है तो भारत दूसरे स्थान पर है कर्मचारियों के वेल बीइंग के मामले में। अब चीन कैसे पहले पे आ गया ये नहीं समझ में आ रहा है। आगे कुछ और index देखते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ेंगे। वैश्विक आवास मूल्य वृद्धि में, वैश्विक आवास के मूल्य वृद्धि में यानी कि कहां पर ग्लोबली आवास का दाम बहुत तेजी से बढ़ा हुआ है, तो उस मामले में मनीला फिलीपींस ये टॉप पर है, मुंबई जो है ये चौथे स्थान पर है, ठीक है ना, आवास का दाम बढ़ना। वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग में अमेरिका टॉप पर है, इंडिया तीसरे पर है, ये बता चुका हूं आपको। विश्व का सर्वश्रेष्ठ देश स्विट्जरलैंड चुना गया है, सबसे अच्छा देश, और तीसरे स्थान, तीसवें स्थान पर इसमें भारत है। हालांकि इस रैंकिंग में कई प्रकार की कैटेगरी बनाई गई है, अलग-अलग जनसंख्या के आधार पर, बहुत सारी चीजों के आधार पर सर्वश्रेष्ठता के अलग-अलग होता है, इसलिए इसको पूरा पूरा तीस रैंकिंग नहीं मानेंगे। स्विट्जरलैंड इसमें बेस्ट माना गया। वैश्विक शांति suchkank ये पूछा जाता है, ग्लोबल पीस index.
इसमें आइसलैंड हमेशा टॉप पर रहेगा, भारत इसमें 126वें पर है, भारत की रैंक भी इसमें पूछी जाती है। जहां जहां स्टार लगा दूं वो समझो इंपॉर्टेंट ज्यादा है। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग यानी कि विश्व प्रतिभा suchkank, प्रतिभा suchkank, विश्व प्रतिभा suchkank, ठीक है ना। कभी कभी हिंदी में पूछ लिया जाता है तो इंग्लिश गड़बड़ हो जाती है वहां। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग पढ़कर गए रहते हो, पता लगा प्रतिभा पूछ लिया है तो आप कंफ्यूज हो, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं। स्विट्जरलैंड जो है ये टॉप पर है और छप्पनवें स्थान पर भारत है, छप्पनवें पर भारत है। ये इंपॉर्टेंट रैंकिंग है, ये भी ये इंपॉर्टेंट है। अगला digital quality of life index, इस मामले में सिंगापुर टॉप पर है, भारत का स्थान बावनवां है। डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ऊर्जा संक्रमण suchkank यानी एनर्जी ट्रांसमिशन index, इसमें स्वीडन टॉप पर है और भारत सड़सठवें पर है, ये भी याद रखना। डब्ल्यू ई एफ की रिपोर्ट इंपॉर्टेंट होती है। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में सिलिकॉन वैली यूएसए ये अच्छे पे है, टॉप पर है यूएसए, और उसके बाद भारत का स्थान जो है, भारत में बेंगलुरु जो है ये बीसवें स्थान पर है। बेसिकली सिटीज की देखा गया कि कहाँ पर स्टार्टअप का इकोसिस्टम बढ़िया है, तो भारत में बेंगलुरु का बढ़िया है और बेंगलुरु बीसवें स्थान पर है, टॉप पर सिलिकॉन वैली यूएसए का है। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता suchkank ये रिपीट हुआ है, चालीसवें पर है, भारत डेनमार्क है इसमें। ग्लोबल लाइवेबिलिटी index, इसमें वियना ऑस्ट्रेलिया जो है ये टॉप पर है, ये पूछा जाएगा आपसे, ये भी इंपॉर्टेंट होता है। और पांचवें स्थान पर भारत आता है, ठीक है, भारत क्या आता है, मुंबई आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चंस पर आ जाते हैं। वैश्विक आवास मूल्य वृद्धि के मामले में मुंबई किस स्थान पर है? तो मुंबई चौथे स्थान पर है, मैंने आपको बताया सबसे तेज मनीला फिलीपींस में आवास के दाम, मनीला फिलीपींस में आवास के दाम बढ़ रहे हैं, फिलीपींस। वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग में भारत कितनी यूनिकॉर्न कंपनियों के साथ तीसरे स्थान पर है? तो यहाँ पर देखो भारत तीसरे पर है, ये तो आपको पता था, लेकिन कितने यूनिकॉर्न के साथ भारत तीसरे पर है? भारत जो है बहत्तर यूनिकॉर्न के साथ तीसरे पर है और एक सौ बहत्तर यूनिकॉर्न के साथ दूसरे पर चाइना है, छह सौ अड़सठ यूनिकॉर्न के साथ यूएसए टॉप पर है, ठीक है। अगला, हाल ही में लगातार दूसरी बार विश्व का सर्वश्रेष्ठ देश होने का खिताब किसने जीता? तो लगातार दूसरी बार विश्व का सर्वश्रेष्ठ देश बना कौन? स्विट्जरलैंड। हाल ही में जारी digital quality of life index सर्वेक्षण में भारत किस स्थान पर है? Digital quality of life index, digital quality के मामले में, इसमें मैंने बताया ना कि सिंगापुर टॉप पर है डिजिटल क्वालिटी ऑफ लाइफ के मामले में, तो यहाँ पर टॉप पर डाल लो डिजिटल क्वालिटी पर सिंगापुर।
बताइए कमेंट करके टॉप, इस पर भारत का स्थान कौन सा है? इसमें भारत है बावनवें स्थान पर। किस स्थान पर? बावनवें पर, ठीक है। अगला बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, वो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट देखो, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता suchkank में 2023 में, 2023 में, ठीक है ना, 2023 में इसमें भारत किस स्थान पर है? तो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस INDEX की बात आए तो भारत है 40वें स्थान पर, ठीक है। अगला चलिए अब कुछ और इंपॉर्टेंट RANKING देख लेते हैं, फिर क्वेश्चन आंसर पर आएंगे, उसके बाद खत्म कर देंगे, ठीक है ना, बहुत ज्यादा अब नहीं बचा हुआ है। चलो WEF की वैश्विक लैंगिक suchkank में, यानी कि ग्लोबल जेंडर गैप में मान लो, तो आइसलैंड इसमें भी टॉप पर है और 127वें पर भारत है। ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जारी करता है WEF। WEF यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अगर कोई रिपोर्ट जारी कर रहा है तो उसको थोड़ा सा वैल्यू दे देना, ठीक है ना, महत्व दे देना, वो इंपॉर्टेंट होता है। चलिए वैश्विक दुख suchkank, इसमें जिम्बाब्वे टॉप पर है और 103वें स्थान पर भारत है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता suchkank सबसे इंपॉर्टेंट, तो वे अब देखो ये पेज ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब का सब इंपॉर्टेंट देखो मिल रहा है अभी तक जो भी मिला है। हाँ ये RANKING हटा दो, फीफा RANKING. विश्व प्रेस स्वतंत्रता suchkank में नॉर्वे टॉप पर है और 161वें पर भारत है, ये इंपॉर्टेंट RANKING है, ये पूछा जाएगा आपसे। विश्व के सबसे आपराधिक देशों की सूची में वेनेजुएला टॉप पर है, भारत 77वें स्थान पर, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फीफा RANKING मैंने इसलिए कटवा दी क्योंकि फीफा RANKING में देखो अर्जेंटीना तो टॉप पर है ही, भारत 117वें पर आ गया है और ये लोग जो है ये कभी भी रिपोर्ट जारी कर देते हैं, तो कभी भी रिपोर्ट जारी कर देते हैं, तो इसलिए इसको आप पढ़िए मत तो ज्यादा सही रहेगा, क्योंकि अभी भारत अट्ठानवे पर था, सत्तानवे पर था, 101 पर था, 110 पर था, 105 पर था, अचानक से 117 पर आ गया, तो ये चेंज होता रहता है, इसलिए इसको मत ही याद करो तो ज्यादा सही रहेगा, है ना। करंट अफेयर आप डेली फॉलो करते रहोगे तो इसमें आपको बताया जाता है, वहीं से तैयार कर लेना, ये फीफा RANKING मत याद करना। दसवीं वैश्विक आतंकवाद suchkank में अफगानिस्तान इसमें टॉप पर है। आतंकवाद के मामले में अफगानिस्तान, जानते हो तालिबान का पूरा पूरा कब्जा हो गया, इसमें टॉप पर यह है, तेरहवें पर भारत है, ये रैंक भी पूछा जा सकता है। चुनावी लोकतंत्र suchkank में देखो एक है लोकतंत्र suchkank और एक चुनावी लोकतंत्र suchkank है, दोनों अलग अलग है। चुनावी लोकतंत्र suchkank में डेनमार्क टॉप पर है, 108वें पर भारत है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र की विश्व खुशहाली suchkank में फिनलैंड टॉप पर है, खुशहाली RANKING में भी हम लोग 126वें पर है और शांति suchkank में भी 126वें पर है, शांति में भी 126वें पर है, याद रहेगा। चलिए सबसे प्रदूषित प्रमुख वैश्विक शहरों में बीजिंग चाइना है टॉप पर, छठे स्थान पर मुंबई है भारत का शहर। टाइम्स हायर एजुकेशन की वर्ल्ड यूनिवर्सिटी RANKING जो आई, ये यूनिवर्सिटीज की RANKING है, तो अगेन ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इसमें हमेशा टॉप पर रहती है। दो सौ एकवें से मतलब 200 यूनिवर्सिटी के बाद तो भारत की यूनिवर्सिटी की शुरुआत हो रही है, अब आप सोचो। Indian Institute of Sciences Bengaluru इसमें है। चलिए आईक्यू एयर कंपनी के अनुसार हवा की गुणवत्ता खराब होने के कारण सबसे प्रदूषित प्रमुख वैश्विक शहरों में मुंबई किस स्थान पर है? तो अभी मैंने बताया मुंबई का स्थान है छठे पर, बीजिंग जो है ये टॉप पर है।
अगला, वैश्विक आतंकवाद suchkank में पहले पर कौन है? तो पहले पर अफगानिस्तान है और भारत कौन से स्थान पर है? तेरहवें नंबर पर है, तेरहवें नंबर पर है। देखो यही तरीका सबसे बढ़िया है कि लिस्ट दिखाओ, उसके बाद उसका क्विज लो, लिस्ट दिखाओ फिर उसका क्विज लो, क्योंकि आप ये suchkank रैंकिंग बहुत टफ माना जाता है, जल्दी याद नहीं होता है चीजों को, क्योंकि इतने ज्यादा इसमें फैक्ट रहते हैं, मतलब डाटा रहते हैं। वीडैम इंस्टीट्यूट द्वारा जारी चुनावी लोकतंत्र suchkank, देखो ये वीडैम इंस्टीट्यूट ये जारी करता है, तो इस चुनावी लोकतंत्र suchkank में अगर पूछा जाएगा तब भारत आठ, एक सौ आठवें स्थान पर है। वैसे अगर, अगर मर्सर की एक शायद आती है लोकतंत्र suchkank, वैसे आती है डेमोक्रेसी index, लोकतंत्र suchkank, suchkank, तो उसमें अगर पूछा जाएगा तो उसमें भारत जो है वैसे वैश्विक लोकतंत्र suchkank में भारत कौन से स्थान पर है? अब बताओगे छियालीसवें स्थान पर है, 46 पोजीशन पर है, ठीक है। अगला, विश्व प्रेस स्वतंत्रता suchkank 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता प्रेस फ्रीडम index में भारत एक सौ इकसठवें पर है, याद रखना। फर्स्ट पर इसमें हमेशा नॉर्वे रहता है, नॉर्वे रहता है, ठीक है। आगे, विश्व के सबसे आपराधिक देशों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? सबसे आपराधिक देशों की सूची में तो टॉप पर कौन है? वेनेजुएला, टॉप पर वेनेजुएला है। अगला, अब कुछ और index देखते हैं फाइनली, उसके बाद फिर खत्म करेंगे, है ना। भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर कौन सा है? तो चेन्नई है। अवतार समूह ने ये रिपोर्ट जारी किया था। क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग, अब देखो ये भारत की कुछ index है, है ना। क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग में दिल्ली यूनिवर्सिटी इसमें, भारत में रैंकिंग निकाली गई, दिल्ली यूनिवर्सिटी इसमें रही। भारत का सबसे सुरक्षित शहर कोलकाता को बताया गया, एनसीई, एनसीआरबी ने रिपोर्ट जारी की थी, ये भी इंपॉर्टेंट है, सबसे सुरक्षित शहर की याद रखिएगा। विश्वव्यापी जीवन गुणवत्ता रैंकिंग में हैदराबाद जो है टॉप पर है। ये खाद्य पदार्थों में मिलावट के मामले में शीर्ष शहर हैदराबाद है। पोषण जागरूकता suchkank में पंजाब टॉप पर है और जिला सुशासन suchkank में जम्मू कश्मीर टॉप पर है, ठीक है। तीन क्वेश्चन और देखते हैं फिर खत्म करते हैं क्लास। अगस्त 2023 में जारी पोषण जागरूकता suchkank में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? पोषण जागरूकता suchkank अगर बात की जाए तो भाई पंजाब वाली लस्सी पी करके पोषण बढ़िया बनाए रहते हैं ना। अगला, भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर 2023 suchkank में कौन सा शहर शीर्ष पर है? भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर, तो महिलाओं के लिए शीर्ष शहर चेन्नई है, ये पूछा जाएगा आपसे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन, एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा शहर भारत का सबसे सुरक्षित शहर है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए और जिनका सही होगा उनको हार्ट दे दीजिएगा, तो बाकी लोग समझ जाना। और ब्रह्मास्त्र Current affairs की बुक भी अवेलेबल है, आप इसको अगर ऑर्डर करना चाहते हैं तो ऑर्डर कर लो, क्योंकि जनवरी से लेकर के दिसंबर तक का इसमें संपूर्ण कवरेज है Current affairs का। तो कोई भी एग्जाम अगर आप देने जाओगे तो उसमें 2023 का Current affairs पूछा ही जाना है और इससे डिटेल कंटेंट, इससे बेहतरीन कंटेंट आपको नहीं मिलने वाला है पूरे यूट्यूब पर, क्योंकि 2023 का पूरा पूरा संपूर्ण इसमें दिया गया है सार।
क्वेश्चन आंसर माध्यम में है, उसके बाद डिटेल एक्सप्लेनेशन भी है, तो आप टारगेट बना बना करके एक एक चैप्टर अच्छे से तैयार कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जरूर चेक कीजिएगा। इस वीडियो की और जितने भी Topic Wise Current Affairs हैं उन सब की क्विज पीडीएफ सब आपको प्रोवाइड की जा रही है MJT ऐप पर फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप MJT ऐप पर जाकर चीज़ें को ले सकते हो। हमारे अगर पेड कोर्सेज लेना चाहते हो वो भी आप देख सकते हो। बाकी टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर भी आपको तरह तरह की चीज़ें पीडीएफ वगैरह सब मिलती रहेंगी। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।